Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं कवर करने वाली हूँ class 12 की जो आपकी इलेक्टिव बुक है kaleidoscope book, उसका chapter number 2 the mark on the wall. और आज कवर करूँगी मैं इस चैप्टर की समरी। इससे पहले मैंने चैप्टर एक्सप्लेनेशन कवर किया हुआ है जो टू पार्ट्स में था, part 1 and part 2। Do not forget to watch complete explanation of both the parts, okay. और अब स्टार्ट करते हैं हम हमारी समरी। तो ये जो समरी है, in the story the mark on the wall written by Virginia Woolf, there's an anonymous woman who noticed a mark on the wall in the mid of January. तो जो स्टोरी है हमारी जिसका नाम the mark on the wall है, इसको किसने लिखा है, कौन सी राइटर ने? वर्जीनिया वुल्फ नाम की फीमेल राइटर ने लिखा है। अब इस चैप्टर में क्या होता है, एक अनोनिमस वुमन होती है, यानी कि एक ऐसी औरत के बारे में बात हो रही होती है जिसका कोई नाम वाम नहीं बताया गया, बस बताया कि एक लेडी है। ये लेडी है अभी अभी घर शिफ्ट करके एक नए घर, एक नए विला में आई है और मिड ऑफ जनवरी का महीना है, यानी जनवरी के बीच का महीना है, यानी विंटर सीजन चल रहा है। और सडनली इस नए घर की एक वाइट कलर की दीवार पे इस लेडी ने नोटिस किया कि कोई मार्क है, यानी सफ़ेद वॉल पे एक ब्लैक कलर का कोई धप्पा है, कोई मार्क है। She recalls images from that moment. तो ये बात की बात है, ये स्टोरी पहले लिख दी गई होगी, तो वो इमेजिन करती कि हाँ ये जनवरी का टाइम था, विंटर सीजन था, उस टाइम वहाँ पे फायर बर्निंग थी, यानी वहाँ पे फॉरेन में क्या होता है, घर में फायर प्लेस होती है, ऐसे अंगीठी वगैरह जलती है घर को ठंडा रखने के लिए। तो वो इमेजिन कर रही, मतलब बता रही है कि हाँ उस टाइम घर में फायर जल रही थी और आ, मेरी जो किताब किताबें वहाँ पे रखी हुई थी उनकी पेजेस पे लाइट कास्ट पड़ रही थी, यानी फायर की येलोइश ऑरेंजिश कलर की लाइट मेरी बुक पे पड़ रही थी। वहाँ पर एक मैंटल पीस था, यानी कि एक ऐसा फ्रेम टाइप बना हुआ था जहाँ पे बोल्स रखे हुए थे और उनमें फ्लावर्स थे, क्रिजेंथमम्स नाम के फ्लावर्स थे। और उस टाइम पर वो स्मोक कर रही थी, सिगरेट स्मोक कर रही थी, और ये वही मोमेंट था जब उसने उस दीवार पे, वाइट वॉल पे एक मार्क देखा था। तो ये विंटर सीजन का मौसम था। वो वो जो मार्क था वो काफ़ी छोटा सा था वाइट वॉल पे, और जो फायर प्लेस यानी जो मेंटल प्लेस थी, इस तरीके की जो मेंटल प्लेस होती है वहाँ पे ऐसी ऐसी एक फायर प्लेस होती है, यहाँ पे कुछ फ्लावर्स रखे हुए थे, ऐसे करके वेज रखे हुए थे, और यहाँ पर ऊपर जाके कुछ फुट ऊपर यहाँ पे वो मार्क था इस तरीके से ब्लैक कलर का। तो ऐसा कुछ उसने लेडी ने देखा। These particulars stimulate a series of imagination quickly as to why the mark might be there. अब जैसे ही उस लेडी ने दीवार पे उस मार्क को देखा, उसके माइंड में बहुत सारे थॉट स्टिमुलेट होने लगे, यानी बहुत सारे विचार आने लगे बहुत जल्दी जल्दी कि ये मार्क यहाँ पर क्यों होगा। वो अलग अलग चीज़ें गेस कर रही थी इस मार्क को देख के, क्योंकि वो एक कुर्सी पर बैठी हुई है, पास से नहीं देख रही मार्क को, दूर से उस मार्क को देख रही है और गेस कर रही है कि ये मार्क किस किन चीज़ों का हो सकता है।
She rejects the idea of the mark being the result of a nail because the only reason to place a nail there would be a hang a picture frame. तो पहले वो ये सोचती कि यहाँ पर कोई कील ठोकी गई है, शायद वो कील का निशान है, लेकिन वो देखती कि यहाँ पर कोई पिक्चर तो है ही नहीं, कोई फोटो तो है ही नहीं, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर ये कील का निशान तो नहीं हो सकता है, पिक्चर का फ्रेम तो यहाँ पे कोई नहीं हो सकता है। और जब उसने सोचा कि चलो अगर पिक्चर होती भी तो पुराने जो लोग यहाँ पर रहते थे, previous occupants of the house, उन्होंने कोई पिक्चर लगाई होगी यहाँ पर, और यहाँ पर उन्होंने किसी ऐसी लेडी की पिक्चर लगाई होगी जो शायद उस पुराने रहने वाले आदमी की मदर की, डेड मॉम की या डेड वाइफ की होगी, जिसके बहुत रोजी लिप्स होंगे, जिसके वाइट कलर के कर्ली हेयर होंगे, इस तरीके की यहाँ पे कुछ पिक्चर होगी। लेकिन यहाँ पर पिक्चर है नहीं, तो जाहिर सी बात है वो जो मार्क है दीवार पे <clears throat> वो नेल यानी ठुकी हुई कील का तो कील का नहीं है। A moment's temptation to get out of chair for a closer inspection turns into philosophical imagination on how many possessions are lost over the course of a lifetime, which leads naturally to a recounting of several of the things she once owned that are now gone. तो एक मोमेंट ऐसा आया कि वो बहुत टेम्प्ट हो गई कि नहीं, मैं तो उठ के देखती हूँ पास से कि दीवार पर ये मार्क किस चीज़ का है। लेकिन उसके बाद उसके माइंड में बहुत फिलोसॉफिकल डीप थिंकिंग, काफ़ी इमेजिनेशन आने लगी और वो सोचने लगी कि एक कोर्स ऑफ लाइफ टाइम, इंसान एक पूरी जीवन में उसके पास कितने सारे पोजेशंस होते हैं, कितनी सारी चीज़ें उस इंसान की खुद की होती हैं, जैसे घर, गाड़ी, महंगे महंगे ज्वेलरी, बहुत सारी चीज़ें, कितनी सारी चीज़ें होती हैं। और अल्टीमेटली हम कभी ना कभी ऐसा होता है कि अपनी चीज़ें खो देते हैं लाइफ में। फिर वो सारी उन चीज़ों को रिकॉल करती है जो उसने कभी उस, जिसकी वो मालकिन हुआ करती थी और अब वो सारी चीज़ें गॉन, यानी उसने खो दी। जैसे उसके पास एक बहुत अच्छा बर्ड का पिंजरा था, आयरन की हुप्स थी उसके पास, बहुत सारे एमरल्ड्स, ओपल्स करके प्रेशियस स्टोन्स थे, ये सब इसने खो दिए अपनी लाइफ में। तो वो कंपेयर करती है कि लाइफ में हमारी चीज़ें ही हमारी नहीं होती, खो जाती हैं। तो डेथ एक ऐसी चीज़ है जिसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, डेथ कभी भी आ सकती है, किसी भी वक्त आ सकती है। वो सोचती है मुझे भी आ सकती है, हम लाइफ को कभी कंट्रोल नहीं कर सकते। फिर वो अपनी लाइफ को कंपेयर करती है parcels in a post office. आज के ज़माने में हम कुछ भी चीज़ भेजनी करनी है व्हाट्सएप इधर उधर से भेज देते हैं, लेकिन उस ज़माने में जब ये स्टोरी लिखी गई थी, ये वर्ल्ड वॉर वन के टाइम लिखी गई थी, तो उस ज़माने में पोस्ट ऑफिस होते थे जहाँ पर एक कंपार्टमेंट से दूसरे कंपार्टमेंट में पोस्ट ऑफिस में पार्सल भेजे जाते थे एक ट्यूब के थ्रू। यहाँ पे एक बंदा होता था, भाई ये पार्सल है, उसने इस पर स्टैंप लगाया, स्टैंप लगाने के बाद उसने ट्यूब में भेज दिया, दूसरे बंदे को कंपार्टमेंट में ये पार्सल आ गया, फिर ये स्टैंप लगाएगा। तो ब्राउन कलर के पार्सल में एक चीज़ दूसरी, दूसरे एक कंपार्टमेंट से दूसरे कंपार्टमेंट में पार्सल पहुंचता है।
तो ये लेडी अपनी लाइफ को कंपेयर करती है पोस्ट ऑफिस के पार्सल से। वो कहती है हम लोग पार्सल की तरह हैं, इस दुनिया में आए हैं, मर जाएंगे, फिर आफ्टर लाइफ में चले जाएंगे। मरने के बाद भी एक आफ्टर लाइफ होती है जो किसी को नहीं पता पर होती है। फिर वहाँ, फिर वहाँ, वहाँ से जाएंगे, फिर कहीं और पैदा होंगे, फिर कहीं और पैदा होंगे। हम पार्सल की तरह इधर उधर जाते जा रहे हैं। और फिर वो बहुत मेलनकोलिक साउंड होने लगती है, यानी उसकी आवाज़ काफ़ी सैड हो जाती है। और वो थॉट्स अपने माइंड में लाती है डेथ के, कि हमें भी मरना है, हम यहाँ पे आज हैं, पार्सल की तरह कहीं और पहुँच जाएंगे, कहीं भी पहुँच जाएंगे। She then ponders over the idea that the mark on the wall is not a hole after all, but is perhaps just a circular bit of inky substance. फिर वो बहुत सी चीज़ें इमेजिन करती है और फिर वो पॉन्डर करती है, यानी कि वो थिंक करती है, वो सोचती है और फिर वो कहती है नहीं, ये जो दीवार पर मार्क है ये कोई होल नहीं है, कोई गड्ढा नहीं है कील द्वारा किया हुआ, बल्कि ये एक इंकी सब्सटेंस है, यानी ऐसा लग रहा है कोई इंक, स्याही का कोई धब्बा है ब्लैक कलर का छोटा सा, वो ऐसा इमेजिन करती है। The interruption of her thoughts by the sound of a tree tapping at the window causes her thoughts to change tracks. अब बहुत सी चीज़ें वो उस मार्क को देख के इमेजिन करती है और सडनली उसके पीछे कोई खिड़की है, उस पर कोई पेड़ टैप हो रहा है, यानी पेड़ हवा से हिल रहा है, और सडनली उसकी इमेजिनेशन इंटरप्ट हो जाती है, यानी डिस्टर्ब हो जाती है। और फिर वो सोचते सोचते अपना ट्रैक चेंज कर देती है, यानी कि कुछ और अपने दिमाग में सोचने लगती है। फिर वो क्या सोचने लगती है, वो शेक्सपियर के बारे में सोचने लगती है, क्योंकि अभी अभी उसने ये सोचा है कि ये जो मार्क है दीवार पर वो इंक का है। इंक यानी जिससे राइटर्स लिखते हैं अपनी स्टोरीज, अपनी नॉवेल्स लिखते हैं। तो वो राइटर्स के बारे में सोचने लगती है कि जो राइट, वो इमेजिन करती कि शेक्सपियर जो कि महान राइटर है, वो एक कमरे में बैठे हुए हैं एक चेयर पर, और वहाँ पे फायर जल रही है, यानी विंटर का समय है, फायर प्लेस है, कमरा काफ़ी गर्म है, और उनके माइंड में बहुत सारे थॉट्स आ रहे हैं शेक्सपियर के माइंड में, और ऐसा लग रहा है कि उनके माइंड में हेवन, डायरेक्ट स्वर्ग से माइंड में सारे उनके थॉट्स आ रहे हैं। वो सोच रहे हैं, वो लिख रहे हैं अपने थॉट्स, और लिख के उसको बुक, बुक के नाम पे पब्लिश कर दे रहे हैं। तो उनके थॉट्स उनके तो नहीं रहे ना, दुनिया ने पढ़ लिए। तो राइटर यहाँ कहती है मुझे अपने थॉट्स पब्लिश नहीं करने लोगों के सामने, मुझे अपने थॉट्स अपने तक रहने, अपने अंदर ही मुझे खुश रहना है, और मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब दूसरे लोग मेरी तारीफ करते हैं, मुझे अपने में रहना है, खुश रहना है। Her train of thoughts jump again to predict, predict that one day writers will realize the value to be found in composing characters based upon the phantoms that are the ever-changing faces of persons cast in reflections. अब उस, उसके जो थॉट्स थे, उसके जो विचार थे, वो उनकी जैसे ट्रेन, कोई रेलगाड़ी चल रही थी। वो सोचती है कि एक दिन फ्यूचर में ऐसा आएगा कि जब राइटर्स ये सोचेंगे कि हमको रियलिटी पे फोकस करना है, हमको लोगों के इमोशंस पर फोकस करना है, फैंटम्स पर फोकस नहीं करना, यानी उन चीज़ों पर फोकस नहीं करना जो दिखती तो रियल है बट एक्चुअली वो रियल नहीं होती। जैसे हर इंसान एक मुखौटा पहना हुआ है, एक शेल में है, बाहर से वो लोगों को अच्छा दिखाता है, मैं बहुत ऐसा हूँ वैसा हूँ, टीचर से ऐसे बात करेगा, बॉस से ऐसे बात करेगा, फैमिली से ऐसे बात करेगा, लेकिन अंदर से उसके थॉट्स, एक रियल पर्सनैलिटी वो अलग ही है जो सिर्फ उसको ही पता रहता है। तो वो कहती है राइटर्स फ्यूचर में डेफिनेटली उन चीज़ों पर फोकस करेंगे, फैंटम्स पे नहीं करेंगे, रियलिटी पे फोकस करेंगे, शेल और मुखौटों पे फोकस नहीं करेंगे। और वो इंसान के जो रिफ्लेक्शंस, जो इमोशंस बार बार चेंज हो रहे हैं, एवर चेंजिंग फेसेस हैं, जो बार बार इंसान का जो मुखौटा चेंज हो रहा है, इस पे फोकस नहीं करेंगे, रियलिटी पे फोकस करेंगे। Now she views the mark as not entirely circular and possibly projecting outward from the wall. Perhaps it is a shadow. These thoughts lead to wondering whether they are camps or tombs on an antiquary, only an antiquary would know. अब धीरे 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 वो इमेजिन कर रही है और वो अब ये इमेजिन करने लगी कि ये कोई इंक या स्याही का धप्पा नहीं है, अब ये जो दीवार पे मार्क है ये आ, पूरा सर्कुलर, पूरा गोल तो नहीं है, तो ये ना दीवार से प्रोजेक्ट हो रहा है, यानी ये दीवार से उभरा हुआ है, projecting outward of the wall, यानी कि उभरा हुआ है दीवार से, यानी कि कोई भी चीज़ जो उभरी हुई रहती है उसकी क्या होती है, उसकी शैडो, उसकी परछाई होती है। तो वो सोच रही है कि कुछ उभरा हुआ है दीवार से और शायद ये उसकी शैडो है, हो सकता है 200 साल पहले कोई कील यहाँ ठोकी गई हो और कील अब बाहर तरफ आ रही है, क्योंकि बहुत साल हो गए, वॉल भी अब वीक हो रही है, कमज़ोर हो रही है दीवार, तो एक कील बाहर आ गई है और शायद उसकी परछाई है। फिर वो ये सोचती है इस कील को देखकर कि ये शायद कैंप्स हैं या टूम्स हैं। कैंप्स बोले तो रिफ्यूजी कैंप्स जो वर्ल्ड वॉर वन के टाइम हुए थे, और टूम्स यानी मरे हुए लोगों की कब्रें, उनके मकबरे, क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन की टाइम की स्टोरी है तो उसी से रिलेट कर रही है वो अपनी इमेजिनेशन को। और अब ये इतने सारे लोग मर गए वहाँ पे, ये किसी की टूम्ब है, किसी का मकबरा है कि पूरा रिफ्यूजी कैंप था जहाँ पे इतने सारे लोग मर गए, ये तो कोई एंटिक्वेरी ही बता सकता है, यानी वो व्यक्ति बता सकता है जो एंटीक चीज़ों के बारे में, हिस्टोरिकल फैक्ट्स के बारे में स्टडी करता है, उनके कलेक्ट करता है चीज़ें उससे रिलेटेड, तो ये तो वही बता सकता है। So once again there is a conflict over getting up of a closer inspection. फिर से वो आ, उसको ये टेम्पटेशन होती कि मैं उठ जाती हूँ अपनी चेयर से और पास से देख लेती हूँ कि एक्चुअली ये जो मार्क है दीवार पर वो किस चीज़ का है। After all knowledge is attained by thinking. लेकिन फिर वो नहीं उठती है, क्यों? क्योंकि उसने बोला मुझे तो नॉलेज चाहिए, मुझे तो ज्ञान चाहिए, और ज्ञान कहाँ से आता है? थिंकिंग से। जितना आप सोचोगे, जितने थॉट्स आपके माइंड माइंड में आएंगे, उतना नॉलेज मिलेगा। अगर मैं <clears throat> उठ के पास से जाके देख लूँगी तो मुझे पता चल जाएगा कि वो चीज़ क्या है, मुझे रियलिटी पता चल जाएगी और वहीं पे मेरे थॉट्स स्टॉप हो जाएंगे। लेकिन मुझे अपने थॉट्स स्टॉप नहीं करने, मुझे तो सोचना है, मुझे तो ज्ञान चाहिए, इसलिए वो नहीं उठती है।
वो कहती है मैं मुझे तो अगर पता करना होगा कि वो चीज़ क्या है तो मैं तो बैठे बैठे भी और खड़े खड़े भी बता सकती हूँ, लेकिन मैं खड़ी नहीं होंगी देखने के लिए। उसके माइंड में जो थॉट्स थे वो बहुत जंबल हो रहे थे, कुछ भी कुछ भी कंफ्यूजिंग हो रहे थे। And that have entered and excited exited through her mind commingle at a point at which she decides she must solve the mystery of the mark by getting up. अब उसके माइंड में इतने सारे थॉट्स एंटर हो रहे थे, एग्जिट हो रहे थे, आ रहे थे, जा रहे थे, इतने को मिंगल हो गए थे, यानी इतने ज़्यादा एक गठान टाइप की बन गई थी कि एक ऐसा पॉइंट आया कि उसने डिसाइड किया कि अब तो बस मैं ये मिस्ट्री, ये रहस्य सॉल्व ही करूँगी और खड़ी हो जाऊँगी और देखूँगी कि दीवार पर ये मार्क किस चीज़ का है। She then decides that to get up would be playing victim to the very trap of the nature is trying to set. कहती है लेकिन अगर मैं अब खड़ी हो गई तो मैं नेचर के ट्रैप में यानी जाल में फंस जाऊंगी। नेचर का मतलब यहाँ पर है रियलिटी, नेचर का मतलब है यहाँ पे रियलिटी। अगर मैं खड़ी हो गई तो मुझे वो नेचुरल चीज़, वो रियल चीज़ दिख जाएगी कि वो क्या है। जो नेचर है वो हमको अपनी तरफ बुलाता है और सुकून देता है, आपके चलते हुए दिमाग को रोकता है, आपको सुकून देता है। और जैसे इस वक्त मेरा दिमाग चल रहा है, राइटर कहती है जैसे इस वक्त मेरा दिमाग चल रहा है, मैं ज्ञान अर्जित करती जा रही हूँ, लेकिन अगर मैं खड़ी होकर पास से देख लूँगी तो मेरे थॉट्स वहीं रुक जाएंगे और मैं मेरे को ज्ञान नहीं मिलेगा। तो कहती है मुझे उठ के नेचर के इस जाल में नहीं फंसना है, मुझे रियलिटी अभी नहीं देखनी, मुझे अभी और इमेजिन करना है और सोचना है। ये जो एक्ट है मेरा थिंकिंग का, ये जो मैं प्रोसेस है, ये जो मैं सोच रही हूँ इतनी सारी चीज़ें मार्क के बारे में, ये मुझे एक्साइटमेंट दे रही है। मैं वॉर के बारे में भी सोच रही हूँ, मरे हुए लोगों के बारे में सोच रही हूँ, वॉर में कहीं ना कहीं मुझे पेन भी फील हो रहा है। और फिर so she focuses her thoughts on the sensational qualities of wood. इसलिए अब वो क्या सोचने लगती है, वुड, लकड़ी की क्वालिटीज़ के बारे में सोचने लगती है ताकि वो खड़ी ना होए। फिर वो लकड़ी के बारे में सोचती कि लकड़ी अपने आप में ही पर्याप्त है, पूर्ण है, लकड़ी एक बहुत सेंसेशनल चीज़ है, उसको किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। लकड़ी फर्नीचर बनाने के काम आती है, लकड़ी में कुछ लिक्विड मिलता है वो बहुत सारे पेशेंट्स के काम आता है, शिप बनाने के काम आता है। लकड़ी पेड़, पेड़ कट भी जाएगा तो भी उसकी लकड़ी काम आती है। तो नेचर हमेशा हमारे काम आता है। वो ये सब चीज़ें इमेजिन करती है। These pleasant distractions are interrupted by announcement of a second person, almost certainly the narrator's husband in the room. अभी वो इतना प्लेजेंट, इतना अच्छा अच्छा सब इमेजिन कर रही थी और सडनली अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश कर रही थी ताकि वो खड़ी होके पास से ना दिखे। लेकिन जैसे ही वो अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करती है, ये वुड के बारे में इमेजिन करती है, उसकी इमेजिनेशन इंटरप्ट हो जाती है, डिस्टर्ब हो जाती है, क्योंकि उस कमरे में एक सेकेंड पर्सन, एक दूसरे इंसान की आवाज़ आती है। हम मानते हैं कि ये जो आवाज़ है ये नरेटर के हस्बैंड की है, यानी जो वो लेडी है उसके हस्बैंड की आवाज़ है उस कमरे में, क्योंकि उसने ऐसे बोला कि मैं बाहर जा रहा हूँ न्यूज़पेपर लेने के लिए।
वो कहता है न्यूज़पेपर, तो वो कहती है हाँ ठीक है लेने चले जाओ। फिर वो बोलता है न्यूज़पेपर भी क्यों लूँ, फालतू में लेता हूँ न्यूज़पेपर में वही रोज़ रोज़ वॉर के बारे में खबरें, वही डेथ के बारे में खबरें, वही सब बैड न्यूज़ वॉर के बारे में आती है, तो क्या मतलब न्यूज़पेपर ख़रीदने का भी। वो बहुत गुस्से में आ जाता है क्योंकि वॉर की ये सब बातें चल रही हैं। और फिर वो कहता है all the same I don't see why we should have a snail on our wall. और गुस्से में बोलते बोलते वो कहता है वही सब सेम सेम वॉर के बारे में न्यूज़पेपर में न्यूज़ आती है और मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि हमारे घर की इस दीवार पे स्नेल क्यों है। तो यहाँ पे हमारे राइटर के जो हस्बैंड है वो कहते हैं दीवार पे स्नेल ये इंसेक्ट क्यों है। ये ऐसा इंसेक्ट है जिसको हिंदी में हम घोंघा कहते हैं, बहुत स्लोली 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 चलता है, सबसे स्लोएस्ट इंसेक्ट है ये, आप जीके में भी आपने पढ़ा होगा। तो she realises that the mark on the wall is a snail. और फाइनली जो नरेटर है, जो लेडी है, वो रियलाइज करती है कि ये कोई नेल का होल नहीं है, ये कोई इंक का स्पॉट नहीं है, ये कोई शेडो नहीं है, बल्कि ये तो मेरी दीवार पर एक स्नेल है और कुछ भी नहीं है। ओके, सो हियर इस नोट पे चैप्टर फिनिश होता है and here I complete my summary. I hope आपको समरी बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप मत भूलिएगा कि Magnet Brains ने आपके लिए ई बुक्स भी निकाली है, तो अगर आपको ई बुक्स चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म की लिंक है, फॉर्म को फिलअप करिए and our team will get back to you. And do not forget that Magnet Brains is giving quality education free of cost. तब तक के लिए bye bye and take care.